ओके हेलो फ्रेंड, कैसे हो आप सब? मैं हूं वीसी और आप देख रहे हैं born to invest YouTube channel. इस वीडियो में हम जो हमारा next week है उसके Swing trading के लिए कौन से स्टॉक होंगे उसके बारे में बात करेंगे, कौन से स्टॉक बाइंग साइड होंगे, कौन से स्टॉक सेलिंग साइड होंगे, और वो हम technical analysis के ऊपर से पता लगाएंगे। तो दोस्तों, अभी तक आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, क्योंकि हम ऐसे वीडियो हर रोज हर दिन लेते आते। और जो बाजू में घंटे वाला बटन है उसे जरूर दबा दीजिए, जिसको आपको हमारी नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल जाए। अब हम आ चुके हैं चार्ट के ऊपर, तो इधर हम देखेंगे कौन से स्टॉक हमारे next week के लिए Swing trading के लिए। तो जो हमारा पहला स्टॉक है वो है सन फार्मा। अभी सन फार्मा मैंने क्यों लिया, तो आप ये देख रहे हो ये चार्ट है सन फार्मा का, एक सडनली राइज हुआ इधर, बाद में क्या हुआ डाउन साइड फिर से अपर गया, लेकिन आगे जो रजिस्टेंस था इधर, एक मिनट में क्या है कि ड्राइंग टूल ले लेता हूँ सो आइडिया, इधर तो आप देख रहे हो इधर से ये फिर से नीचे आ गया, नीचे आया फिर से क्या है कि अपर गया, आगे की जो लाइन थी हम बोलते हैं राइजिंग सपोर्ट लाइन, उसके आसपास से इसने क्या है कि सपोर्ट लिया, फिर से ये अपर चला गया। अभी हाल फिलहाल ये अपने रजिस्टेंस के पास है, आप देखिए एक बार इधर रजिस्टेंस लिया था, एक बार इधर रजिस्टेंस लिया है, और हाल फिलहाल ये इसके पास है। तो अभी क्या कीजिए आप कि आप अपने इसको watchlist में लगा के रखिए, क्योंकि क्या होगा कि अगर ये स्टॉक यहाँ से ब्रेकआउट कर देता है अपर की साइड, तो हम इसमें बाइंग साइड के लिए देख सकते हैं, लेकिन वो ब्रेकआउट प्रॉपर होना चाहिए, समझ गए। तो इसको अपने watchlist में लगा के रखो। अगर ये आपको क्या है कि एक अच्छी बॉडी के साथ अपर जाता हुआ दिखे, एक वॉल्यूम के साथ अपर जाता हुआ दिखे, तब आप अपनी इसमें बाइंग कर सकते हो। अगर ये इधर से नीचे आ जाता है यहाँ कहीं ये लाइन पे, तो आप क्या कीजिए, वेट कीजिए, फिर से इसको थोड़ा अपर साइड जाने दो। अगर ये यहाँ से अपर साइड मिलता है इन फ्यूचर, तब भी आप बाइंग कर सकते हो। सो इन सिंपल जो हमारा सन फार्मा है उसको क्या है कि आप अपनी watchlist में लगा के रखो। अगर ये लेवल जो है आई थिंक 520 के आसपास आ रहा है, उसका अगर प्रॉपर ब्रेकआउट हो जाता है अपर साइड वॉल्यूम के साथ, एक अच्छी बॉडी कैंडल के साथ, तब आप बाइंग के लिए जा सकते हो और अपना स्टॉप लॉस लास्ट लो पे लगा सकते हो। तो ये था हमारा पहला स्टॉक सन फार्मा जो हम बाइंग के लिए लेके जा रहे हैं। नॉर्मल इसमें एक ट्रायंगल जैसा शेप बनता हुआ हमें दिखा है, इसलिए हम बाइंग के लिए जा रहे हैं। जो हमारा दूसरा स्टॉक है उसको हम देख लेते हैं। इसके बाद का जो हमारा स्टॉक है वो है नेस्ले इंडिया। अभी नेस्ले इंडिया में सेम सिचुएशन के आपको एक फ्लैग जैसी पैटर्न बनती हुई दिख रही थी, उसमें असेंडिंग ट्रायंगल था, इसमें हम फ्लैग जैसे एक पैटर्न मानते हैं। तो इसमें भी एक सिंपल सी बात, एक अच्छा अपसाइड मिला, बाद में ये नीचे गया, अपर गया, नीचे गया, आगे का जो सपोर्ट था वहीं इसने सपोर्ट लिया, यहाँ से फिर से जो आगे का सपोर्ट था वहाँ से अपर गया, फिर से यहाँ कंसोलिडेट किया, अपर नीचे हुआ, क्योंकि ये इसकी क्या थी आपकी resistance line, falling resistance line थी, वहाँ क्या किया इसने अपर नीचे एक क्या किया, कंसोलिडेट जैसा जोन बनाया, बाद में एक अच्छी बॉडी कैंडल से इसका ब्रेकआउट हो चुका है, समझ गए। अभी इसका ब्रेकआउट हो चुका है, लेकिन वेट कीजिए इसमें, क्योंकि क्या है कि ये ब्रेकआउट होने के बाद थोड़ा रिट्रेस करने नीचे आ रहा है। अगर ये फिर से रिट्रेस करके अपर जाता है, मतलब ये हाई ब्रेक कर देता है, तब आप इसमें बाइंग साइड के लिए जा सकते हो। सिंपल अभी चार्ट पे ये रिट्रेसमेंट पुल बैक जैसा दिख रहा है, अगर ये यहाँ कहीं से फिर से अपर जाता है और ये हाई ब्रेक कर देता है तब आप बाइंग के लिए जा सकते हो। तो इसको भी अपनी watchlist में लगा के रखो। एक क्या है कि फ्लैग जैसी पैटर्न बनती हुई दिख रही है मेरे हिसाब से। अगर ये क्या है कि ये हाई प्रॉपर तरीके से ब्रेक कर दिया तो आपको एक अच्छे खासे टारगेट देखने को मिल सकते हैं। अगर आप इसमें क्या है कि पोजिशनल या लॉन्ग टर्म के लिए प्ले करना चाहते हो तो क्या कीजिए, ये जो ऑल टाइम हाई है उसको ब्रेक होने दीजिए प्रॉपर वन डे की कैंडल से। मतलब वन डे की कैंडल अगर इसके ऊपर अच्छी बॉडी से क्लोज कर देती है तो आप इसको लॉन्ग टर्म के लिए भी लेके जा सकते हो। तो ये था हमारा नेस्ले इंडिया, बाइंग के लिए लेके जा रहे हैं। क्यों? क्योंकि नॉर्मली एक फ्लैग जैसी पैटर्न बनती हुई हमें दिख रही है। अभी इसके बाद का जो हमारा स्टॉक है वो देख लेते। इसके बाद का जो हमारा स्टॉक है वो है आईसीआईसीआई प्रूडेंशियल लाइफ। ये क्यों मैं लेके जा रहा हूँ? तो सेम जो हमारा सन फार्मा था वैसे ही पैटर्न हमें इधर देखने को मिल रही है। तो आप देखिए इसमें एक मिनट में क्या है कि ब्रश ओपन कर लेता हूँ, इसमें एक अच्छी सी अपसाइड देखने को मिले। देखो इधर भी ऐसा हुआ है, एक अपसाइड बाद में कंसोलिडेट, एक अपसाइड अभी क्या कर रहा है वही कंसोलिडेट कर रहा है, अपर गया नीचे आया, अपर गया, आगे का जो रजिस्टेंस था वहीं इसने रजिस्टेंस लिया, नीचे आया, फिर अभी यहाँ आए। नॉर्मली ये क्या है कि एक अच्छी कैंडल बना रहा है लेकिन इसने अभी ब्रेकआउट नहीं किया, तो हो सकता है फ्यूचर में ये नीचे भी आए और इस लाइन से अपर जाए, या तो ऐसा भी हो सकता है मंडे या उसके बाद के दिन ये इसको क्या है कि एक अच्छी कैंडल से ब्रेक करके ऊपर चला जाए, समझ गए। तो इसको आप अपनी watchlist में बना के रखो। अगर एक अच्छी बॉडी कैंडल और वॉल्यूम के साथ ये ब्रेकआउट कर देता है तो आप बाइंग के लिए जा सकते हो। अगर ऐसा नहीं हुआ, समझ गए, तो क्या कीजिए, वेट कीजिए, इसको थोड़ा अपर जाएगा, वॉल्यूम नहीं होगा जब ब्रेकआउट करेगा तब, अच्छी कैंडल नहीं होगा तो क्या होगा, थोड़ा अपर जाएगा, बाद में ये थोड़ा रिट्रेस करेगा, ये लाइन पे फिर से रिट्रेस करने के बाद अपर जाने का कोई साइन देता है, ये हाई ब्रेक करता है, तब आप बाइंग के लिए जा सकते हो। तो ये नॉर्मली हमारा आईसीआईसीआई प्रूडेंशियल लाइफ था। नॉर्मली क्या हुआ, एक ट्रायंगल जैसी पैटर्न बनती हुई दिख रहा है, एक अप ट्रेंड, बाद में कंसोलिडेट हो रहा है। अभी क्या है कि इसका ब्रेकआउट का टाइम आया है, ब्रेकआउट नहीं हुआ है तो आपको देखना पड़ेगा कि ये प्रॉपर ब्रेकआउट देता है या नहीं। अगर इसका प्रॉपर ब्रेकआउट दे दिया इसने तो आपको इसमें एक अच्छे खासे अपर की साइड टारगेट देखने को मिल सकते हैं। तो ये था हमारा आईसीआईसीआई प्रूडेंशियल लाइफ इंश्योरेंस। इसको हम बाइंग के लिए लेके जा रहे हैं। नॉर्मल एक ट्रायंगल बना है, असेंडिंग ट्रायंगल, इसीलिए मैं इसको लेके जा रहा हूँ। तो इस पर आप अपनी नज़र बनाए रखिए। और दोस्तों अभी तक आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, लाइक नहीं किया, तो प्लीज़ यार लाइक कमेंट एंड सब्सक्राइब कर देना, क्योंकि हम ऐसे वीडियो हर रोज दिन लेते आते। अभी जो हमारा नेक्स्ट स्टॉक है उससे देख लेते। तो इसके बाद का जो हमारा स्टॉक है वो है बजाज फाइनेंस। तो अभी मैं बजाज फाइनेंस को क्यों लेके जा रहा हूँ, तो इसमें आप देखिए एक अपसाइड, रिट्रेसमेंट, फिर से एक अच्छी सी अपसाइड। अभी ये क्या कर रहा है, रिट्रेस कर रहा है, समझ गए। मेरे हिसाब से ये रिट्रेस कर रहा है। तो आप इसमें ऊपर से देखिए एक आपको रेजिस्टेंस लाइन मिल रही है, नीचे से सपोर्ट लाइन मिल रही है। हाल फिलहाल ये क्या है कि फ्लैग बनाने की ट्राई कर रहा है। अगर ये फ्लैग का प्रॉपर ब्रेकआउट दे देता है तब हम बाइंग के लिए जा सकते हैं, लेकिन वेट कीजिए, इसका प्रॉपर ब्रेकआउट देने दीजिए। ये हाई है अपना, उसका भी अगर प्रॉपर ब्रेकआउट उसके साथ हो जाता है, कभी-कभी होता है कि उसी दिन में वही हो जाता है, मतलब फ्लैग का ब्रेकआउट हो जाता है या हाई का भी ब्रेकआउट हो जाता है। अगर ऐसा कुछ देखने को मिलता है तो आप इसमें बाइंग साइड के लिए जा सकते हैं। नॉर्मली आपको इसमें अच्छे टारगेट देखने को मिल सकते हैं, क्योंकि नॉर्मली क्या है कि एक अच्छा स्टॉक है और एक अच्छी अभी मूवमेंट में है, समझ गए। आप देखिए ये मूवमेंट, अभी ये मूवमेंट देखिए। सो नॉर्मली हो सकता है कि आपको अगर ये प्रॉपर ब्रेकआउट होता हुआ दिखा, ये लेवल जो अभी हाई है इसका, तो आपको इसमें अच्छे टारगेट मिल सकते हैं। और नॉर्मली सभी स्टॉक में आप जो भी एंट्री ले रहे हो तो अपने हिसाब से क्या कीजिए, स्टॉप लॉस लगा के जाइए। मोस्टली हम लास्ट लो होता है वही स्टॉप लॉस लगाते हैं, समझ गए। और उसके साथ पोजीशन साइजिंग भी लेके जाइए। कभी-कभी क्या हो जाता है, अगर स्टॉप लॉस बड़ा होता है तो आपको उसमें जो अपनी क्वांटिटी है वो कम लेके जाना होता है। अगर क्या है कि स्टॉप लॉस छोटा होता है तो क्वांटिटी ज़्यादा लेके जाना है, समझ गए। अगर ये सब कुछ आपको नहीं पता तो जो हमारा risk management वाला वीडियो है वो जाके देखिए, उसमें आपको प्रॉपर आइडिया आ जाएगा। उसके लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आई कार्ड में भी दे दूंगा। तो ये जो हमारा बजाज फाइनेंस स्टॉक है, नॉर्मली हम इसमें क्या है कि एक फ्लैग जैसी पैटर्न बनती हुई हमें दिख रही है, इसलिए हम इसको बाय के लिए लेके जा रहे हैं। इसका अगर लास्ट हाई ब्रेक हो गया तो हम इसमें बाइंग के लिए जाएंगे, लेकिन प्रॉपर ब्रेकआउट होना चाहिए। अभी इसके बाद का जो हमारा स्टॉक है वो देख लेते। इसके बाद और जो हमारा आखिरी स्टॉक है वो है बालकृष्ण इंडस्ट्री। नॉर्मली जो हमारा बजाज फाइनेंस था उसके जैसा ही इसमें सेटअप देखने को मिल रहा है। आप इसमें देखिए एक अच्छी सी अपसाइड, बाद में नॉर्मली कंसोलिडेट कर रहा है, तो हो सकता है ये आपको क्या है कि इधर से नीचे भी जा सकता है, अपर भी जा सकता है, लेकिन हमारा व्यू ओनली अपर की साइड होगा, समझ गए। सो पहले क्या कीजिए, जो Swing trading वाले उसके लिए मैं पहले बता देता हूँ। तो ये लाइन का अगर प्रॉपर अपसाइड ब्रेकआउट होता है तो आप अपना ये स्टॉप लॉस लेके जा सकते हो, समझ गए। नॉर्मली Swing trading वाले जो पोजिशनल एंड लॉन्ग टर्म वाले वो अपना ये जो हाई है ऑल टाइम हाई उसको ब्रेक होने दीजिए। क्यों मैं ये हाई बोल रहा हूँ, क्योंकि देखो ये जो ब्लू लाइन है ना, ये इसका क्या है, ऑल टाइम हाई है। देखो ये हाई हुआ तो इसने इधर ब्रेकआउट किया, अब ये नीचे आ गया, समझ गए। सो इसीलिए मैं बोल रहा हूँ कि अगर जो पोजिशनल है, मतलब छः सात महीने लेके जा रहे वो, और जो क्या है कि ऑल टाइम हाई के ऊपर बाय करते हैं, मतलब लॉन्ग टर्म के लिए लेके जा रहे हैं, वो सब लोग आप क्या कीजिए, वेट कीजिए ये ऑल टाइम हाई ब्रेक होने का, Swing trading वाले क्या है कि ये लाइन का ब्रेकआउट हो जाए तो आप क्या है कि एंटर हो सकते हो। लेकिन जो मैंने आगे बोला कि अगर पोजिशनल और लॉन्ग टर्म के लिए लेके जा रहे हो तो ये ऑल टाइम हाई ब्रेक होने का वेट कीजिए। थोड़ा सा अगर आपको क्या है कि महंगा मिलता है तो चलेगा, लेकिन आपका जो stock selection है वो सही होना चाहिए, आपकी एंट्री सही होनी चाहिए और प्रॉपर स्टॉप लॉस होना चाहिए। तो ये सब आप सही लेके जाते हो तो जब आप अपने मंथ एंड में सब पोजीशन मिला के देखोगे वहाँ तो मोस्टली प्रॉफिटेबल ही रहोगे। सो ये सब कुछ बातें हैं जो आपको ध्यान में रखनी है। और जो मैं सभी वीडियो में कहता हूँ, इस वीडियो में भी बोलूँगा कि आप मेरे को या किसी और को ब्लाइंडली फॉलो मत कीजिए। आपको इधर एनालिसिस मिल रही है, किसी प्लेटफॉर्म पे आपको एनालिसिस मिल रही है तो वो एनालिसिस को आप खुद ही एनालिसिस कीजिए। समझ गए कि आपको समझ में आ रहा है ये, आपको अगर समझ में नहीं आ रहा है तो उसमें ट्रेड नहीं लेना है। अगर समझ में आ रहा है तो आप देखो अपना रिस्क कितना है, उसके हिसाब से स्टॉप लॉस, अपनी क्वांटिटी सिलेक्ट करो और उसके बाद ही ट्रेड कीजिए। इन सिंपल मैं कहना ये चाहता हूँ, किसी को ब्लाइंडली फॉलो मत कीजिए। किसी की एनालिसिस मिल रही है ओके, उस पर आप अपनी एनालिसिस कीजिए। अगर समझ में आता है तो ट्रेड कीजिए, अगर नहीं समझ में आता है तो कुछ करने की ज़रूरत नहीं है। तो ये था हमारा छोटा सा वीडियो next week के लिए कौन से स्टॉक Swing trading में हो सकते। अगर ये वीडियो आपको कहीं से भी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ यार लाइक कमेंट एंड सब्सक्राइब कर देना। आप लाइक कमेंट करोगे तभी तो हमें मोटिवेशन मिलेगा और ऐसे वीडियो आगे लेके आएंगे। सो प्लीज़ यार लाइक कमेंट एंड सब्सक्राइब कर देना। चलिए मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टाटा, गुड बाय, जय हिंद।